हेलो फ्रेंड्स, chess 2.0 में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे सबसे खास पीस की, जिसका नाम राजा है, जिसको किंग भी कहते हैं। तो इसके मूवमेंट के बारे में जानेंगे आज और कैसे ये कैप्चर करता है पीस को, उसके बारे में जानेंगे। जो हमारा किंग होता है वो किसी भी डायरेक्शन में जा सकता है, बट एक कदम। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, जो हमारा ये किंग है सेंटर में वाइट वाला, उसको हम किसी भी डायरेक्शन में जा सकते हैं इसको लेके, बट जो हमारा किंग होगा केवल वन स्टेप ही जा पाएगा। तो वो चारों डायरेक्शन में जा सकता है बट सिंगल स्टेप के साथ। तो बहुत ही सिंपल है ये वाला, केवल एक ही स्टेप और कहीं पे भी। अब इसकी बात करते हैं हम कैप्चरिंग की। कैप्चरिंग से पहले हम एक केस को डिस्कस कर लेते हैं कि जो हमारा ये राजा है सेंटर में है सपोज, तो अब ये राजा है वो कहीं पे भी मूव नहीं कर सकता। ये हमारा अभी ट्रैप है एक तरीके से, क्योंकि इसके चारों जो डायरेक्शन में है, आ, सारे डायरेक्शन में वो उसकी के पीस हैं, तो वो इन पीस को उछल के जा नहीं सकता। ऑब्वियसली इन पीस के वो एक ही स्टेप चल सकता है। तो ये सारे के सारे पीस इसको ब्लॉक कर रहे हैं। तो दूसरी तरफ हम देखेंगे जो ये ब्लैक वाला हमारा किंग है वो दूसरे जो वाइट वाले पीस है उनको कैप्चर कर सकता है। तो वो इसको भी कैप्चर कर सकता है और इसको भी कैप्चर कर सकता है, इसको भी कैप्चर कर सकता है। तो इस तरीके से वो मतलब ऑप्शन है, वो एक बार में एक ही को कैप्चर करेगा, तो वो एक स्टेप ही कैप्चर कर सकता है जो किंग होता है। अब हम बात करेंगे रा, राजा की castling की, कि वो castling कैसे करता है। तो सबसे पहले हम देखते हैं जो castling की जो कंडीशन है वो क्या-क्या होती हैं। सबसे पहले जो कंडीशन है, जो हमारा राजा और हाथी है वो अपने प्लेस से मूव ना किया हो, जो स्टार्टिंग प्लेस हो वहीं पे एग्जिस्ट करते हों पहले। दूसरी जो कंडीशन है हमारी, जो उनके बीच में जो स्क्वायर्स हैं उनके उनमें कोई भी पीस ना हो, वो खाली हो। और जो हमारी तीसरी कंडीशन है कि जो, जो राजा है हमारा उस पर चेक ना पड़ रहा हो, साथ ही साथ राजा जिस रास्ते जाएगा, जिस रास्ते जाके castling करेगा, उन जो स्क्वायर्स हैं उनमें भी चेक नहीं पड़ रहा हो, तभी हमारी जो castling है वो पॉसिबल है। अब castling जो करता है, सपोज ये चेक सारे फुलफिल, सपोज ये हमारे कंडीशन सारे फुलफिल हो रहे हैं, तो हम क्या करेंगे, जो राजा है उसको इस तरीके से उठाएंगे और दो स्क्वायर को इस तरह से वन टू टू स्क्वायर पे इसको रखेंगे और जो हमारा हाथी है उसके अपोजिट डायरेक्शन में आ जाएगा।
तो इस तरीके से ये हमारा एक कैसल तैयार हो गया है। तो इसे कहते हैं हम castling. अभी तक हमने जो देखा वो किंग साइड castling थी। अब हम देखेंगे क्वीन साइड castling कैसे होती है। जो जो हमारा राइट साइड वाला रुक है वो किंग साइड वाला रुक है, बट जो ये वाला रुक है हमारा वो लेफ़्ट साइड वाला, वो हमारा किंग क्वीन साइड रुक है। तो जो इन दोनों के बीच में सिमिलर कंडीशन ही फॉलो होगी। तो सपोज हमारे पास हमने कुछ मूव्स किए अपनी चालें इस तरीके से, ऐसे कि ये, और कुछ चालें इस तरीके से हमने मूव किए हैं। और तो अब हम देखते हैं कि जो ये है किंग और रुक के बीच में जो स्पेस वो खाली हो चुका है, हमने इसको खाली कर दिया। अब सपोज इसने इस तरह से कोई मूव चली तो हम नेक्स्ट मूव में इस तरह से किंग को उठा के टू स्टेप और जो हमारा आती है उसके बगल पे आ जाएगा। तो इस तरीके से हम क्वीन साइड castling भी करते हैं, जिसका जिसको हम लॉन्ग साइड castling भी कहते हैं। I hope आज के लिए इतना ही। Thank you.